नमस्कार, मैं स्वतंत्र कुमार और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल shorthand Team पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में रामधारी सिंह गुप्ता खंड दो के प्रतिलेखन संख्या 140 के डिक्टेशन को हम लोग लेने वाले हैं। इसे हम दो अलग-अलग स्पीड में लेंगे। पहली बार में 90 की स्पीड में, तो दूसरी और आखिरी बार में इसी डिक्टेशन को हम लोग 100 की स्पीड में लेने वाले हैं। लेकिन अगर आपको ये नहीं पता है कि इसे संकेत लिपि में किस प्रकार से लिखा जा सकता है, यानी इस प्रतिलेखन के प्रत्येक शब्द की आउटलाइन क्या होगी, तो आप हमारे shorthand Team ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप का लिंक इसी वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। ऐप को डाउनलोड करके इस प्रतिलेखन के प्रत्येक शब्द की आउटलाइन को आप जान सकते हैं। तो 90 की स्पीड में आपका डिक्टेशन स्टार्ट होगा 5 सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। भाइयों और बहनों, निर्धनता, भूखमरी, बीमारी और अज्ञानता के खिलाफ जिहाद करने में कामयाबी मेरे इन नौजवान दोस्तों पर निर्भर करती है जो देहाती इलाकों में काम करेंगे। ग्रामीण क्षेत्र में अभी विकास की भारी संभावनाएं और काम करने के बहुत मौके मौजूद हैं, जिनकी तरफ पूरा ध्यान दिया जाना चाहिए। ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले लोगों और गन्ना, कपास, तिलहन जैसे कृषि का कच्चा माल और अनाज पैदा करने वाले लोगों की खुशहाली बढ़ने से देश की आबादी के दूसरे वर्गों की खुशहाली भी बढ़ेगी। ग्रामीण क्षेत्र में प्रबंध योग्यता की कमी और संगठन के न होने के कारण असली उत्पादकों को अपनी उपज के सही दाम नहीं मिल पाते। संगठन में सुधार और आधुनिक प्रबंध प्रणाली को लागू करने से इस कमी की पूर्ति हो जाएगी और गांव के लोगों को उससे वे लाभ हासिल हो सकेंगे जिन्हें संगठित ग्रामीण विकास के लिए लागू किए जा रहे विभिन्न प्रोग्रामों और योजनाओं के जरिए उन तक पहुंचाया जाना है। मुझे पूरी आशा है कि हम लगन के साथ लगातार कोशिशों के जरिए निर्धनता को मिटाने और गरीब, पद दलित और समाज के उपेक्षित और पीड़ित लोगों को ऊपर उठाने में कामयाब होंगे।
यह कोई आसान काम नहीं है। मैं एक गांव का रहने वाला हूं और मैं अच्छी तरह जानता हूं कि शहरों में पढ़े लिखे व्यक्तियों के लिए लोगों की आकांक्षाओं को समझकर उनसे घनिष्ठता कायम करना कितना मुश्किल होता है। देहाती इलाकों में जो ताकतें काम कर रही हैं, उन्हें समझना और उन पर काबू पाना भी कठिन होता है। फिर भी मुझे यकीन है कि इस बेजोड़ संस्थान में जो तालीम आपने हासिल की है, उससे न केवल आपका ज्ञान और कार्य कुशलता बढ़ी है, बल्कि देहात के गरीब लोगों की सेवा करने के लिए दृढ़ निश्चय और हिम्मत भी आप लोगों में पैदा हुई है। पैरा। जिन नौजवान स्नातकों ने यहाँ ट्रेनिंग पूरी की है, वे ग्रामीण क्षेत्र में तब्दीली लाने के कारगर और क्रियाशील साधन बनेंगे। हो सकता है कि ग्रामीण प्रबंध में उन्हें अपना काम धंधा पैसे की दृष्टि से इतना लाभदायक ना लगे जितना कि बहुत ही संगठित और उन्नत उद्योगों में उनके साथियों को मिलता है, परंतु उन्हें एक उन्नत और खुशहाल ग्रामीण भारत के नवनिर्माण में उत्साहजनक और चुनौतीपूर्ण कार्य करने में हाथ बटाने का अवसर प्राप्त होगा। मुझे शक नहीं कि उन्हें संतोषजनक व्यवसाय मिल सकेगा और अपने ज्ञान तथा कार्यकुशलता के उपयोग का मुनासिब मौका भी मिलेगा। गुजरात राज्य राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का जन्म स्थान है, जिन्होंने आज़ादी की खातिर भारत के सभी भागों के कर्मठ कार्यकर्ताओं को कार्य करने की प्रेरणा दी थी। सेवा की उसी भावना से हम सब लोगों को, खास तौर से देश के नौजवानों को राष्ट्र निर्माण की प्रेरणा लेनी चाहिए। मुझे यकीन है कि आप सब लोग जिन्होंने महात्मा गांधी की भावना से प्रेरित वातावरण में ट्रेनिंग हासिल की है, अच्छा काम करके अपनी बेहतरीन ट्रेनिंग का सबूत देंगे। मैं ऐसा महसूस करता हूँ। स्टॉप।
दोस्तों, इसी डिक्टेशन को दूसरी बार में हम लोग सौ की स्पीड में लेंगे और आपका समय स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। भाइयों और बहनों, निर्धनता, भूखमरी, बीमारी और अज्ञानता के खिलाफ जिहाद करने में कामयाबी मेरे इन नौजवान दोस्तों पर निर्भर करती है जो देहाती इलाकों में काम करेंगे। ग्रामीण क्षेत्र में अभी विकास की भारी संभावनाएं और काम करने के बहुत मौके मौजूद हैं जिनकी तरफ पूरा ध्यान दिया जाना चाहिए। ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले लोगों और गन्ना, कपास, तिलहन जैसे कृषि का कच्चा माल और अनाज पैदा करने वाले लोगों की खुशहाली बढ़ने से देश की आबादी के दूसरे वर्गों की खुशहाली भी बढ़ेगी। ग्रामीण क्षेत्र में प्रबंध योग्यता की कमी और संगठन के न होने के कारण असली उत्पादकों को अपनी उपज के सही दाम नहीं मिल पाते। संगठन में सुधार और आधुनिक प्रबंध प्रणाली को लागू करने से इस कमी की पूर्ति हो जाएगी और गांव के लोगों को उससे वे लाभ हासिल हो सकेंगे जिन्हें संगठित ग्रामीण विकास के लिए लागू किए जा रहे विभिन्न प्रोग्रामों और योजनाओं के जरिए उन तक पहुंचाया जाना है। मुझे पूरी आशा है कि हम लगन के साथ लगातार कोशिशों के जरिए निर्धनता को मिटाने और गरीब, पद दलित और समाज के उपेक्षित और पीड़ित लोगों को ऊपर उठाने में कामयाब होंगे। यह कोई आसान काम नहीं है। मैं एक गांव का रहने वाला हूं और मैं अच्छी तरह जानता हूं कि शहरों में पढ़े लिखे व्यक्तियों के लिए लोगों की आकांक्षाओं को समझकर उनसे घनिष्ठता कायम करना कितना मुश्किल होता है। देहाती इलाकों में जो ताकतें काम कर रही हैं उन्हें समझना और उन पर काबू पाना भी कठिन होता है।
फिर भी मुझे यकीन है कि इस बेजोड़ संस्थान में जो तालीम आपने हासिल की है, उससे न केवल आपका ज्ञान और कार्य कुशलता बढ़ी है, बल्कि देहात के गरीब लोगों की सेवा करने के लिए दृढ़ निश्चय और हिम्मत भी आप लोगों में पैदा हुई है। पैरा। जिन नौजवान स्नातकों ने यहाँ ट्रेनिंग पूरी की है, वे ग्रामीण क्षेत्र में तब्दीली लाने के कारगर और क्रियाशील साधन बनेंगे। हो सकता है कि ग्रामीण प्रबंध में उन्हें अपना काम धंधा पैसे की दृष्टि से इतना लाभदायक न लगे जितना कि बहुत ही संगठित और उन्नत उद्योगों में उनके साथियों को मिलता है, परंतु उन्हें एक उन्नत और खुशहाल ग्रामीण भारत के नवनिर्माण में उत्साहजनक और चुनौतीपूर्ण कार्य करने में हाथ बटाने का अवसर प्राप्त होगा। मुझे शक नहीं कि उन्हें संतोषजनक व्यवसाय मिल सकेगा और अपने ज्ञान तथा कार्यकुशलता के उपयोग का मुनासिब मौका भी मिलेगा। गुजरात राज्य राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का जन्म स्थान है, जिन्होंने आज़ादी की खातिर भारत के सभी भागों के कर्मठ कार्यकर्ताओं को कार्य करने की प्रेरणा दी थी। सेवा की उसी भावना से हम सब लोगों को, खास तौर से देश के नौजवानों को राष्ट्र निर्माण की प्रेरणा लेनी चाहिए। मुझे यकीन है कि आप सब लोग जिन्होंने महात्मा गांधी की भावना से प्रेरित वातावरण में ट्रेनिंग हासिल की है, अच्छा काम करके अपनी बेहतरीन ट्रेनिंग का सबूत देंगे। मैं ऐसा महसूस करता हूँ। स्टॉप।